अभी मुझे कुछ लाभार्थियों से चर्चा करने का आउसर मिला आज अपना पक का घर मिला है, अपने सपनों का घर मिला है, अपने बच्चों के भविष्य का एक नया विश्वास आपके मन में पैदा हुआ है अब मद्यप्रदेश के पौने दो लाख ऐसे परिवार जो आज अपने घर में प्रवेश कर रहे हैं, जिनका ग्रह प्रवेश हो रहा है उन सभी को, मैं आज बहुत बहुत बधाई देता हूँ, शुब कामराई देता हूँ, ये सभी साथी टेकनोलोजी के किसी न किसी माध्यम से, पूरे मद्यप्रदेश में इस कारकम से जुड़े हैं, आज आप देश के उन सभा दो करोड परिवारों में सामिल हो गए हैं, जिने बीते छे वर्सों में अपना घर मिला है, जो अब किराय के नहीं, जुग्यों में नहीं, कच्चे मकान में नहीं, अपने घर में रह रहे हैं, पक्के घर में रह रहे हैं, साथियों इस बार आप सभी की दिवाली आप सभी के त्योहारों की खुशियां जुरूर कुछ जादा ही होगी कोरोना काल ही के कारण और अगर यह स्थिति न होती तो आज आपके जीवन की इतनी बड़ी खुशी में शाविल होने के लिए कि आपके घर का एक सदस्य ऐसा ही आपका प्रधान सेवक आज मत्रप्रदेश में होता आपके बीच होता और आपके इस आनंद अच्छों में भागिदार होता लेकिन कोरोना की जो स्थिति है उसके कारण मुझे दूर से ही आज आप सब के दर्शन का आउसर मिल रहा है आज के इस समारम में मध्यप्रदेश की गवणर सिम्रति आनंद बेन राज्य के मुख्यमंत्री भाई सिवराज जी केंदर में मंत्री परिशत के मेरे सहयोगी नरजडशी जी मेरे साथी भाई जोति रादित्य जी मध्यप्रदेश के मंत्री गण के सदस्य, साउसत और विधायक गण ग्राम पंचायतों के प्रतिनिती गण और मध्यप्रदेश के गाउं गाउं से जुड़े सभी मेरे प्यारे भाई और भेनों आज मध्यप्रदेश में सामोही ग्रह प्रवेश्काय समारो पौने दो लाग गरीब परिवारों के लिए तो अपने जीवन का यादगार पल है ही देश के हर बेघर को अपना पक्का घर देने के लिए भी एक बड़ा कदम है आज का ये कारकम मध्यप्रदेश सहीत देश के सभी बेघर साथियों को एक विश्वाद देने वाला भी पल है जिनका अब तक घर नहीं एक दिन उनका भी घर बनेगा उनका भी सपना पूरा होगा साथियों आज का ये दिन करोडों देश वासियों के उस विश्वास को भी मजबूत करता है कि सही नियत से बनाई गई सरकारी योजनाएं साकार भी होती है और उनके लाभार्थियों तक पहुंचती भी है जिन साथियों को आज अपना घर मिला है जिन से मेरी बात्चित हुई है और जिनको मैं स्क्रीन पर देख पा रहा हूँ उनके भीतर के संतोष उनके आत्मविश्वास को मैं अनुभव कर सकता है मैं आप सभी साथियों से यही कहूंगा कि यह घर आपके बहतर भविश्व का नया आधार है यहां से आप अपने नए जीवन की नई शुरुवात किजिए अपने बच्चों को अपने परिवार को अब आप नई उचाईयों पर लेकर जाईए आप आगे बढ़ेंगे तो देश भी आगे बढ़ेगा साथियों कोरोना के काल में तमाम रुकावटों के बीच भी देश भर में प्रधान मंत्री आवास योजना के तहट अठारा लाग गणों का काम पूरा किया गया है उसमें एक लाग पच्चता हजार घर अकेले मद्द परदेश में ही पूरे किये गये हैं इस दौरां जिस गती से काम हुआ है वो भी अपने आप में एक रिकार्ड है सामान्य तोर पर प्रधान मंत्री आवास योजना के तहट एक घर बनाने में आउस्तन सवा सो दिन एक सो पचीस दिन का समय लगता है लेकिन अब जो मैं बताने जा रहा हूँ वो देश के लिए हमारे मिडिया के साथियों के लिए भी ये बहुत सकारात्मक ख़वर है कोरोना के इस काल में पी एम आवास योजना के तहट घरों को बनाने में सवा सो दिन नहीं सिरफ पैतालिस से साड़ दिन में ही बना कर तयार कर दिया गया है आपदा को अवसर में बदलने का ये बहुती उत्तम उदान है आप सोचेंगे कि ये कैसे संभव हुआ पहले सवासो दिन अब चालिस से सार दिन के बीच में कैसे हुआ साथियो इस तेजी में बहुत बड़ा योगदान रहा शहरों से जो हमारे स्रमिक भाईबेन लोटे हैं उनके पास गुनर भी था इच्छा शक्ती भी थी में जुड़ गए और इसके कारण ये परणाम मिला है हमारे इन साथियों ने प्रधान मंत्री गरीब कल्यान रोजगार अभियान का पूरा लाब उठाते हुए अपने परिवार को संभाला और साथ साथ अपने गरीब भाई बहनों के लिए गर भी तयार करके दे दिये मुझे संतोस है कि पी एम गरीब कल्यान अभियान से मद्द्प्रदेश सहीत देश के अनेक राज्यों में करीब करीब 23,000 करोड रुपिये के काम पूरे किये जा चुके हैं इस अभियान के तहट गाउं गाउं में गरीबों के लिए गरतों बनी रहे हैं हर गर जल पहुँचाने का काम हो आंगनवाडी और पंचायत के भवनों का निर्मान हो पशुओं के लिए शेड बनाना हो तालाब और कुएं बनाना हो गरामीन सडकों का काम हो गाउं के विकास से जुड़े ऐसे अनेक काम तेजी से किये गए हैं इससे दो फायदे हुए हैं एक तो सहरों से गाउं लोटे लाखों स्रमिक साथ्यों को रोजगार उपलब्द हुआ है और दूसरा इट, सिमेंट, रेट और निर्मार से जुड़े दूसरे सामान का व्यापार कारोबार करते हैं उनकी भी भिक्री हुई है एक प्रकार से प्रधान मंत्री गरीब कल्याद रोजगार अभ्यान इस मुश्किल समय में गाउं की अर्थववस्ता का भी बहौत बड़ा सहारा बन करके उभरा है इसे बहौत बड़ी ताकत प्रधान मंत्री आवास योजना के तहट हो रहे कारियों से मिल रही है साथियों मुझसे कई बार लोग पुछते हैं कि आखिर गर्तों देश में पहले भी बनते थे सरकार की योजनाओं के तहट बनते थे फिर आपने बढ़लाव क्या किया ये सही है कि गरीबों के लिए घर बनाने के लिए देश में दसकों पहले से योजनाओं चली आ रही है बलकि आज़ादी के बाद के पहले दसक से ही सामुहिक विकास कारकम के तहट ये काम शुरू हो गया था फिर हर 10-15 साल में इस प्रकार की योजनाओं में कुछ जुड़ता गया नाम बदलते गये लेकिन करोडों गरीबों को जो घर देने का लक्स था जो एक गरिमा पुर्ण जीवन देने का लक्स था वो कभी पुरा ही नहीं हो गया कारण ये था कि पहले जो योजनाओं बनी थी उनमें सरकार हावी थी सरकार का दखल बहुत ज्यादा था उन योजनाओं में मकान से जुड़ी हर चीज का फैसला सरकार और वो भी दिल्ली से होता था जिसको उस घर में रहना था उसको कोई पूस्ता ही नहीं था अब जैसे शहरों की ही तरजपर आदिवासी क्षेत्रों में ही कॉलोनी सिस्टम थोपने की कोशिश होती थी शहरों जैसे मकान बनाने की ही कोशिश होती थी जबकि हमारे आदिवासी भाई बेहनों का रहन सेन शहर के रहन सेन से बिल्कुल अलग होता है उनकी जरूरत अलग होती है इसलिए सरकार के बनाए घरों में उनको वो अपना पन कभी नहीं लगता था इतना ही नहीं पहले की योजनाओं में पारदर्शिता की भी भारी कमी थी कही तरह की गरबढ़िया भी होती थी मैं उनके विस्तार में नहीं जाना चाहता इसलिए उन घरों की क्वालिटी भी बहुत खराब होती थी उपर से बिजली पानी जैसी मुल जरूरतों के लिए लाभारती को सरकारी दफ्तरों के चक्कर अलग से काटने पड़ते थी इन सबका नतीजा ये होता था कि उन योजनाओं के तहट जो गर बनते भी थे उनमें जल्दी लोग सिफ्ट ही नहीं होते थे उनमें गरफ अवेशे नहीं हो पाता था सातियों 2014 में हमने जब से कारियस हमाला इन पुराने अनुभों का अध्यन करके पहले पुरानी योजना में सुधार किया गया और फिर प्रधान मंत्री आवास योजना के रुप में बिलकुल नई सोच के साथ योजना लागू की गई इसमें लाभार्ति के चैन से लेकर ग्रह प्रवेश तक पार दर्शिता को प्रात्विक्ता दी गई पहले गरीब सरकार के पीशे दोड़ता था सिफारस के लिए ढूंदता था लोगों को आज हमनारी योजना ऐसी है कि सरकार को लोगों के पास जाना होता है खोजना होता है और सुविधा देनी होती है अब किसी की इच्छा के अनुसार लिष्ट में नाम न जोडा जा सकता है न गटाया जा सकता है चयन से लेकर के निर्मान तक वैज्ञानिक और पारदर्सी तरीका अपनाया जा रहा है इतना ही नहीं मट्रियल से लेकर के निर्मान तक स्थानी अस्तर पर उपलब्द और उप्योग होने वाले सामानों को भी प्रात्विक्ता दी जा रही है। गर के डिजाइन भी स्थानी जरूरतों और निर्मान शेली के मताभी की तैयार और श्विकार किये जा रहे हैं। अब पूरी पारदर्सिता के साथ घर बनाने के हर चरण की पूरी मोनिटरिंग के साथ लाभारती खुद अपना घर बनाता है। जैसे जैसे घर बनाता जाता है वैसे वैसे घर की किस्त भी उनके खाते में जमा होती जाती है। अब अगर कोई बेहिमानी करके भी कुछ कोशिच करता है, तो इसमें पकड़े जाने के लिए अनेक रास्ते भी बनाए गए हैं। रंग होते हैं, वैसे ही प्रधान मंत्री आवास योजना के तहद बनने वाले घरों के भी अपने ही रंग है। सब कुछ घर के साथ ही मिल रहा है। यानि PM आवास योजना के आधार पर ही अनेक योजनाओं का लाभ लाभार्ति को सीधे मिले ये देखा जा रहा है। मैं सिवराज जी की सरकार को फिर बढ़ाई दूँगा कि उन्होंने इसको विस्तार देते हुए PM आवास योजना के साथ 27 योजनाओं को जोडा है। ताथियों प्रधान मंत्री आवास योजना हो या स्वच्य भारत अभियान के तहट बनने वाले सौचाले हो इनसे गरीब को सुविधा तो मिली रही हैं बलकि ये रोजगार और ससक्ति करण का भी ये बड़ा अमाध्यम है। विशेश तोर पर हमारी ग्रामीन बहनों के जीवन को बदलने में भी ये योजना एहम भूमी का निभा रही है। पीम आवास योजना के तहट बन रहे घर की रजिस्ट्री जादातर या तो सिर्फ महिला के नाम पर हो रही है या फिर साजी हो रही है। वही आज गावों में बड़ी मात्रा में रानी मिस्त्री या महिला राज मिस्त्री के लिए काम के नए अवसर बन रहे हैं। अकेले मद्द प्रदेश में ही पचास हजार से जादा राज मिस्त्रियों को प्रसिक्षित किया गया है। और इसमें से नव हजार रानी मिस्त्री हैं। इस से हमारी बहनों की आय और आत्मिश्वास दोनों में बढ़ोत्री हो रही है। साथियों जब गरीब की गाउं की आय और आत्मिश्वास बढ़ता है तो आत्म निर्भर भारत बनाने का हमारा संकल पर भी मजबूत होता है। इस आत्मिश्वास को मजबूत करने के लिए गाउं में हर प्रकार का आधूनिक इन्फास्रक्टर विक्सित किया जा रहा है। 2019 के पहले पांच वर्ष सवचालय, गैस, बिजली, सडक ऐसी बेसिक सुविधाओं को गाउं तक पहुँचाने का काम किया गया। अब इन मुल्ग सुविधाओं के साथ साथ आधूनिक सुविधाओं से भी गाउं को मजबूत किया जा रहा है। इसी 15 अगस को लाल के लिए से मैंने कहा था कि आने वाले एक हजार दिनों में देश के करीब 6 लाग गाउं में अप्टिकल फाइबर बिछाने का काम पूरा किया जाएगा। पहले देश की ढाई लाग पंचायों तक फाइबर पहुँचाने का लक्ष रखा गया था। अब इसको पंचायत से आगे बढ़ा कर गाउं गाउं तक पहुँचाने का संकल पली आ गया है। इस कोरोना काल में भी प्रधान मंत्री गरीब कल्या रोजगान अभ्यान के तहट ये काम तेजी से चला है। सिरफ कुछ हपतों में ही देश के 116 जिलों में 5000 किलोमेटर से जादा का आप्टिकल फाइबर बिछाया जा चुका है। जिससे साड़े 1200 से जादा ग्राम पंचायतों में करीब 15,000 वाइफाइ होट स्पोर्ट और लगबग 19,000 अप्टिकल फाइबर कनेक्शन दिये गये हैं। यहां मद्द प्रदेश के भी चूने हुए जिलों में 1300 किलोमेटर से जादा आप्टिकल फाइबर बिछाया गया है। और मैं फिर याद दिलाऊंगा यह सारा काम कोरोना काल में ही हुआ है। इतने बड़े संकट के बीच हुआ है। जैसे ही गाउं गाउं में आप्टिकल फाइबर पहुँचेगा तो इससे नेटवर्क की समस्या भी कम हो जाएगी। जब गाउं में भी जगह जगह बहतर और तेज इंटरनेट आएगा। जगह जगह वाइफाइ हॉट स्पॉट बनेंगे। तो गाउं के बच्चों को पढ़ाई और युवाओं को कमाई के बहतर आउसर मिलेंगे। यानि गाउं अब वाइफाइ के ही होट स्पॉट से नहीं जुडेंगे। बलकि आदुनिक गतिविद्यों के व्यापार कारोबार के भी होट स्पॉट बनेंगे। साथियों, आज सरकार की हर सेवा, हर सुविदा अनलाइन की गई है ताकि लाभ भी तेजी से मिले। करप्शन भी ना हो और गाउं के लोगों को छोटे-छोटे काम के लिए भी शहर की तरफ न भागना पड़े। मुझे विश्वास है कि गाउं गाउं ऑप्टिकल फाइबर पहुचने से इन सेवाओं और सुविदाओं में भी और तेजी आएगी। अब जब आप अपने नए घर में रहेंगे तो डिजिटल भारत अभ्यान आपका जीवन और आसान बनाएगा। गाउं और गरीब को ससक्त करने का यह भ्यान अब और तेज होगा इसी विश्वास के साथ आप सभी साथियों को अपने खुद के पक्के घर के लिए फिर से अनंत शुब कामनाय देता हूँ। लेकिन याद रखिये और ये बात बार बार मैं कहता हूँ जरूर याद रखिये। मुझे विश्वास है आप याद रखेंगे इतना ही नहीं मेरी बात मानेंगे भी। देखिये जब तक दवाई नहीं तब तक धिलाई नहीं। दो गज की दूरी मास्क है जरूरी इस मंत्र को भूलना नहीं है। आपका स्वास उत्तम रहे इसी कामना के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद और सब को बहुत बहुत शुब कामना है। मारी मिम्दवड़ प्रणार के साथ आपका बहुत ख़से हैं तक कामना है जरूरी इसर अवाद कि अढ़र्णार को आपका चारी नहीं है है